C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पाठ दो। Kaan Kaan में। मेरे कान किसके पास हैं? यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें कई जानवर हैं, लेकिन ये क्या सबके कान बदल गए हैं। हाथी के सिर पे किसी और के कान, जिराफ के सिर पे किसी और के, खरगोश के सिर पे किसी और के, और चूहे के सर पे किसी और के। सोचो कितने अजीब लगेंगे सब। चित्र बनाने वाले ने जानवरों के कान उलट पुलट कर दिए हैं। कान को सही जानवर के साथ जोड़ो। किस जानवर के सिर पर किसके कान हैं? जैसे जैसे जानवर हाथी, कान चूहा, जानवर खरगोश, कान रिक्त स्थान, जानवर चूहा, कान रिक्त स्थान, जानवर जिराफ, कान रिक्त स्थान, जानवर कुत्ता, कान रिक्त स्थान, जानवर भैंस, कान रिक्त स्थान, जानवर हिरन, कान रिक्त स्थान। पृष्ठ बारह। अलग अलग जानवरों के कान अलग अलग तरह के होते हैं। सूची में दिए गए जानवरों में से किन किन के कान तुम बाहर देख पाते हो और किन के नहीं, उनके नाम तालिका में लिखो। जानवर हैं हिरन, मेंढक, मछली, चींटी, कौवा, चीता, चिड़िया, भैंस, सांप, छिपकली, सूअर, बत्तख, जिराफ, हाथी और बिल्ली। अब बताओ इनमें से वो जानवर जिनके कान बाहर दिखाई देते हैं उनके नाम लिखो, और वो जानवर जिनके कान बाहर दिखाई नहीं देते उनके नाम अलग से लिखो। तुम्हें क्या लगता है, जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते उनके कान होते भी हैं या नहीं? यहाँ पर कुछ पक्षियों का चित्र है, जैसे मुर्गा, चिड़िया, तोता, कौआ, बत्तख।
अब पहचान कर बताओ कि ये जानवर कौन-कौन से हैं। क्या तुम्हें इनके कान दिखाई दे रहे हैं? वास्तव में इन सभी के कान होते हैं, लेकिन हमें बाहर दिखाई नहीं देते। पृष्ठ तेरह। पढ़ो और लिखो। ऐसे जानवरों के नाम लिखो जिनके कान हों पंखे जैसे रिक्त स्थान, जिनके कान हों पत्ते की तरह रिक्त स्थान, जिनके कान हों सिर के ऊपर रिक्त स्थान, जिनके कान हों सिर के दोनों तरफ रिक्त स्थान। तुम्हें पता है ना कि कान सुनने में मदद करते हैं। कुछ जानवरों के कान बाहर दिखते हैं और कुछ के नहीं। पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन उनके सिर के दोनों तरफ छोटे-छोटे छेद होते हैं। ये पंखों से ढके रहते हैं। इन्हीं छेदों की मदद से पक्षी सुनते हैं। अगर तुम ध्यान से देखोगे तो छिपकली के भी छोटे छेद जैसे कान दिखाई देंगे। मगरमच्छ के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं, लेकिन आसानी से दिखाई नहीं देते। किसकी त्वचा? अभी तुमने कुछ जानवरों की पहचान की उनके कानों से। अब कुछ जानवरों को उनकी खाल से पहचानने की कोशिश करो। पृष्ठ चौदह। चित्र में कुछ जानवर एवं उनकी खाल बनी है। हर जानवर का उसकी अपनी खाल से मिलान करो। जानवरों के चित्रों में उनके शरीर पर खाल के डिजाइन भी बनाओ। जानवरों की खाल पर डिजाइन उनके शरीर पर बाल होने के कारण होते हैं। क्या तुमने कभी ऐसे जानवर देखे हैं जिनके बाल हट गए या हटा दिए गए? सोचो, अगर उनकी खाल से बाल हटा दिए जाएं तो जानवर कैसे दिखाई देंगे? ना रहेगा रंग और ना ही डिजाइन। पृष्ठ पंद्रह। अब हम कुछ जानवरों के नाम बता रहे हैं। इनमें से कुछ को तुमने शायद देखा भी हो। सूची बनाकर उसमें सही जानवर के नाम छांट कर लिखो जिनके कान बाहर दिखाई देते हैं, जिनकी खाल पर बाल हैं, जिनके कान बाहर दिखाई नहीं देते, जिनकी खाल पर पंख हैं। तो अब सुनो जानवरों के नाम। लोमड़ी, मेंढक, चूहा, मुर्गी, हाथी, कौआ, बिल्ली, ऊंट, चिड़िया, मोर, भैंस, छिपकली, कबूतर, सुअर, बत्तख, गाय।
तुमने भैंस और गाय को कौन-कौन सी सूची में डाला है? दूर से देखने पर क्या इनकी खाल पर बाल दिखते हैं? अगर हो सके तो पास से देखो, क्या खाल पर बाल दिखाई दिए? अगर हाथी मिल जाए तो क्या तुम्हें उसकी खाल पर हाथ फेरने की हिम्मत होगी? क्या तुम जानते हो कि हाथी की खाल पर भी बाल होते हैं? जिन जानवरों के नाम तुमने तालिका में लिखे हैं, अब उनके बारे में और बातें जानते हैं। पृष्ठ सोलह। पता लगाओ इनमें से कौन से जानवर अंडे देते हैं। अंडे देने वाले जानवरों के नाम हरे बॉक्स में लिखो और बच्चे देने वाले जानवरों के नाम लाल बॉक्स में लिखो। अब हरे बॉक्स में लिखे गए जानवरों के नामों को पिछली तालिका में ढूंढो और उनके नीचे रेखा खींचो। इसी तालिका में लाल बॉक्स के जानवरों के नाम पर गोला लगाओ। तो क्या देखा तुमने? जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं, उनके शरीर पर बाल होते हैं और वे बच्चे देते हैं। जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते, उनके शरीर पर बाल नहीं होते और वे अंडे देते हैं। पृष्ठ सत्रह। क्या तुमने अपने घर में या Aas Paas ऐसे जानवर को देखा है जिसने बच्चे दिए हैं? उनके नाम कॉपी में लिखो। क्या तुम्हारे घर में या Aas Paas किसी ने जानवर पाला है? किसी एक पालतू जानवर के बारे में कुछ बातें पता करो। वह कौन सा जानवर है? उसका कोई नाम है? उसका नाम लिखो। उस जानवर का नाम किसने रखा? उसे क्या-क्या पसंद है? उसे दिन में कितनी बार खाना देते हैं? उसके सोने का समय क्या है? वह कितनी देर सोता है? क्या उसका खास तरह से ध्यान रखा जाता है? कैसे? क्या उसे गुस्सा आता है? कब? तुम्हें कैसे पता चलता है कि वह गुस्सा है? पृष्ठ अठारह। उसके शरीर पर बाल हैं या पंख? उसके कान दिखाई देते हैं या नहीं? क्या वह बच्चा है या बड़ा? वह जानवर बच्चे देता है या अंडे? क्या उसके बच्चे हैं? उस जानवर का चित्र बनाओ और उसमें रंग भरो। उसका अपनी पसंद से प्यारा सा नाम लिखो। पृष्ठ उन्नीस। यहाँ एक चित्र पहेली दी गई है। इस चित्र में संख्याएँ लिखी हुई हैं।
चित्र के जिन भागों में सम संख्याएँ लिखी हैं, उनमें रंग भरना है। रंग भरने के बाद एक चित्र उभर कर आएगा। उसे पहचानना है कि वो कौन सा जानवर है। बच्चों, यह डायनासोर है। बहुत साल पहले धरती पर डायनासोर थे, लेकिन अब नहीं है। अब ये सिर्फ़ फ़िल्मों, फ़ोटो और पुस्तकों में ही मिलते हैं। डायनासोर के बारे में और बातें पता करो और अपने दोस्तों को बताओ। क्या तुमने डायनासोर से मिलता जुलता कोई जानवर कहीं देखा है? उसका नाम पता करो और लिखो। उसके बारे में कुछ और बातें अपने बड़ों से पता करो। पृष्ठ बीस। क्या तुम जानते हो हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन है? वह कहाँ रहता है? दुनिया में इस जानवर की संख्या कम क्यों होती जा रही है? चर्चा करो। Kaan Kaan में। अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का दूसरा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.